असलाम आलेकुम वालेकुम असलाम क्या आपने हुवक पूरा किया मेरे बेटे हाँ मैंने कर लिया अबू अब आप मुझे र कहानी सुनाईए ठीक है मेरे बेटे क्या आपको याद है कि कल हम कहां रुके थे आपने मुझे बताया कि किस तरह तलित ने पैगंबर के कतल का मनसूबा बनाया लेकिन मिशेल ने उसके इस मनसूबे को सुन लिया और पैगंबर को खबरदार कर दिया इसलिए वर रात के वक एक उट पर सवार होकर निकल गए माशाला वो अजीम थे मैं अब आपको आगे की कहानी सुनाऊंगा घौर से सुनो बिस्मिल्लाव पैगंबर दाओद लिएसलाम बात्शाह बन गए दाओद लिएसलाम को एहसास हुआ कि उस रात तलत उनका कतल करने वाले थे इसलिए उन्होंने अपना सामान और कुछ खाना लिया और महल से रवाना हो गए उन्होंने तवील अरसे तक सफर किया तब उन्हें पहार के अरूच पर एक गार मिली उन्होंने फैसला कि कुछ वक्त आराम करने के लिए ये एक अच्छी जगा है पैगंबर ने कई दिन वहां गुजारे पैगंबर के भाईयों को पता चला कि वे गार के अंदर छुपे हैं तो वो उनसे मुलाकात करने पहुँचे हम अपने बादशा से ठक चुके हैं उन्होंने पैगंबर को बताया वो रियासत में सभी के साथ बुरा बरताव कर रहा है हम आपकी फौज में शामिल होना चाहते हैं भाई अगले दिन कुछ और लोग घार में पहुचे आप क्या चाहते हैं पैगंबर ने पूचा बादशा से हमारी फास्थ कीजी शेहरी उने कहा वो एक बुरा आदमी है और वो हर किसी पर जल्म कर रहा है महरवानी करके हमें अपनी फौज में शामिल होने दे पैगंबर राजी हो गए इस तरह जादे से जादे लोग पैगंबर की फौज में शामिल होने के लिए पहुचने लगे तलत ने अपनी आवाम के साथ बुरा भरताफ किया और अपने फौजियों से आवाम में देहशत पहलाई आवाम ने धीरे धीरे उसके खिलाफ होना शुरू कर दिया जब उसे पता चला कि पैगंबर एक फौज तयार कर रहे हैं तो उसने पैगंबर के खिलाफ जंग में जाने का फैसला किया फौज ने कई दिनों तक सफर किया और वो अब तक एक लंबा सफर तये कर चुके थे बादशाओ और उसके लोग ठके हुए थे इसलिए उन्होंने वादी में कुछ वक्त के लिए आराम करने का फैसला किया जब तलत सो रहे थे तब पैगंबर खामोशी से उनकी गार में दाखिल हुए उन्होंने उसकी शमशीर ली और तलत के लिबास से एक हिस्सा कदरन काट ली वो बाहर आके चिलाए एए बादशाओ बादशाओ उठे और गार के बाहर आए उसने पैगंबर को अपने आदमियों के साथ खड़े देखा तुम यहां मुझे कतल करने के इरादे से आए हो पैगंबर चिलाए लेकिन मैं तुमसे नफरत नहीं करता और मैं तुम्हारा कतल नहीं करना चाहता अगर मैं तुम्हारा कतल करना चाहता तो ऐसा कर सकता था जड़ तुम सो रहे थे यह कहते हुए पैगंबर ने उसे कपड़े की कत्रन दिखाई और उससे कहा यह तुम्हारे लिबास का तुकड़ा है मैं इसके बजाए तुम्हें कतल कर सकता था लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया मेरा मकसद महबत है नफरत नहीं बादशा को अपनी गलिती का एहसास हुआ और उन्होंने माफी मागी पैगंबर ने बादशा को माफ कर दिया और उसे अपनी रियासत में वापस लोट जाने की इजाज़त दे दी कुछ सालों के बाद एक जंग में तलत मारे गए लोगों को याद था कि दाओद अलाई सलाम ने उनके लिए क्या किया था इसलिए उन्होंने उन्हें अपना बादशाह माना अल्लाई ने उनकी रियासत को मजबूत और अजीम बना दिया और उनके दुश्मन उनसे खौफ खाने लगे कुछ अरसे बाद अल्लाई ने पैगंबर को एक बेटे से नवाजा और उन्होंने उनका नाम सुलिमान रखा वो लड़का बच्पन से ही बहुत अक्लमंद और जहीन था जब वे ग्यारा साल का था तब एक वाक्या ऐसा हुआ एक दिन दाओद आलेस्सलाम हमेशा की तरह अपनी आवाम की मुश्कलातों को सुन रहे थे तब दो आदमी उनके पास आए उनमें से एक के पास एक खेत था खेत के मालिक ने कहा एए मेरे अजीज पेगंबर इस आदमी की बेड़ कल रात मेरे केत में आ गई और मेरे सारे अंगूर खा गई अब मेरे पास कुछ नहीं बचा महरबानी करके उसे मेरा खामियाजा देने के लिए कहें उसने रोते हुए कहा क्या ये सच है पेगंबर ने बेड़ के मालिक से पूछा हाँ जनाब उसने जवाब दिया पेगंबर ने सोचा और कहा मैंने फैसला किया है कि आप उसे उसके नुखसान के खामियाजे के तौर पर अपनी भेड़ दे दे लेकिन जनाब भेड़ ही मेरे सब कुछ है आदमी ने कहा और तब ही सुलिमान बोल उठे मेरे पास एक तरकीब है क्या तरकीब है पेगंबर ने पूछा तब उनके बेटे ने कहा भेड़ के मालिक को खेत में काम करने दो जब तक कि अंगूर दुबारा नहीं उपते खेत मालिक उन और दूद का इस्तिमाल करके जिन्दगी बसर कर सकता है जब तक कि उसकी फसलें वापस न हो जाएं और जब अंगूर तयार हो जाते हैं तो खेत मालिक अपने खेत को वापस ले सकता है और भेड को उसके मालिक को लोटा सकता है पेगंबर हैरान थे ये एक उमदा फैसला है इस इल्म के लिए आप अल्ला का शुक्रिया अदा करें आप वागई अकल मंद हैं दोनों ने सुलिमान का शुक्रिया अदा किया क्योंकि ये उनके लिए बेहतर फैसला था भेड का मालिक भी खुश था क्योंकि उसे अपनी भेडे नहीं देनी थी अल्ला ने असल में सुलिमान को इल्म से नवाजा था जो उन्हें अपने वालिद से विरासत में मिला था पेगंबर दाओद अल्हेसलाम एक इनसाफ पसंद और मजभी हुकुमरान थे जो अपने लोगों के लिए अमान और बरकत लाते थे अल्ला ने उन्हें एक पेगंबर का दरजा भी अता किया था उन्होंने अपनी सुरीली आवास की मदद से अल्ला का कलाम अपने लोगों तक पहुँचाया जब उन्होंने जबूर को पढ़ा तो लोगोंने उनकी बात माली उन्होंने जो कलाम कहे वो बहुत मगबूल हुए और लोगों के जहन में उतर गए भले ही वो बादशा थे लेकिन वो शान उ शौकत से नहीं जीते थे उन्होंने महल के खाजाने का इस्तिमाल कभी अपने लिए नहीं किया वो असला बनाने का हुनर चाहते थे इसलिए वो खुद असला बनाते और फरुख करते थे पैगंबर उसी रकम से अपना गुजर बसर करते थे पैगंबर ने अपने कामों को दिन के चार पहरों में बांग दिया था एक रोजी रोटी कमाने और आराम करने के लिए एक अपने खुदा की अबादत करने के लिए एक अपने लोगों के लिए और दिन का आखरी पहर अपने मजभी बयान देने के लिए एक दिन पैगंबर हमेशा की तरह अपने हुजरे में दूआ कर रहे थे उन्होंने अपने सिपाहियों को हुक्न दिया कि उनकी अबादत में किसी भी तरह का खलल ना पहुँचे लेकिन किसी तरह दो शक्स कमरे में दाखिल हो गए जब पैगंबर की अबादत में खलल पहुचा तो उन्होंने उनसे घुसे में पूचा कौन हो तुम? डरो मत उनमें से एक ने कहा हमारे बीच एक तनाजा है और हम आपके फैसले के लिए यहां आए है क्या बात है? पैगंबर ने पूचा फिर पहले शक्स ने कहा ये मेरा भाई है उसके पास 99 बेड़े हैं और मेरे पास सिर्फ एक एक दिन उन्होंने कहा कि इसे मेरे हवाले करो और मुझ पर हावी होकर मेरी बेड़ हडप ली ये मेरे साथ नाइनसाफी है महरबानी कर आप इनसाफ कीजिए पैगंबर ने दूसरे शक्स की बात सुनने के लिए इंतजार नहीं किया और जल्दबाजी में कहा इसके पास बेड़े थी फिर भी इसने तुम्हारी बेड़ हडप ली फिर अचानक वो दोनों शक्स एक बादल की तरह गायब हो गए तब पैगंबर ने महसूस किया कि वो अल्ला के भेजे हुए फरिश्टे थे और वो उन्हें सबक सिखाने आई थे पैगंबर को एहसास हो गया कि दोनों की दलीले सुने बगएर उन्हें फैसला नहीं सुनाना चाहिए था उन्हें अपनी गलिती का एहसास हुआ और परिशानी में मुझ जमीन पर गिर पड़े अपने रब से माफी मांगी और फूट फूट कर रोए अल्ला ने उन्हें माफ कर दिया और पैगंबर लंबे वक्त तक हयात रहे पैगंबर ने अल्ला की मरते दम तक अबादत की रिवायत के तहट उनकी मौत पर चार हजार आलिमों और हजारों लोगों ने गम का इजहार किया दफनाने के दिन धूब बहुत तेज थी और जो लोग आये थे उनके लिए ये मुश्किल वक्त था तब सुलिमान ने परिंदों को बलाया हजारों परिंदों ने आकर आफ़ताव को धख दिया ये सुलिमान अलस्सलाम की खुदाई की पहली निशानी थी जो लोगों ने देखी थी आफ़ताव को धखते परिंदे माशालला वे मिसाल था तो क्या आपको कहानी पसंद आई मुझे बहुत पसंद आई अबू ठीक है तो आप सवालों के लिए तयार हो हाँ मैं तयार हूँ तो मुझे बताओ कि आवाम पैगंबर की तरफ क्यों होने लगी लोग तलद के जुल्मों से परिशान थे इसलिए वो पैगंबर के साथ हो लिये बिल्कुल सही क्या पैगंबर ने तलद को कतल किया जब वे सो रहा था नहीं पैगंबर ने तलद के लिवास का एक हिस्सा काट लिया और उसका नेजा ले लिया था ऐसा उन्होंने क्यों किया? पैगंबर ने तलिक को दिखाना चाहा कि वो किसी को भी कतल नहीं करना चाहते थे बहले ही उनके पास मौका हो बहुत खूब मेरे बेटे अब मुझे ये बताओ कि पैगंबर दाओद का पेशा क्या था? वो असला बनाने में माहिर थे फिर से सही जवाब अब जर्ब मुझे ये बताओ कि पैगंबर ने अपने दिन के पहरों को कैसे बाटा था? पैगंबर ने अपने दिन को चार हिस्सों में बाटा था पहला पहर उनके रोजी रोटी कमाने और आराम करने के लिए था दूसरा हिस्सा अल्ला की अबादत के लिए तीसरा हिस्सा अपने लोगों के मामलातों को हल करने के लिए इस्तमाल किया था और मजबी बयान देने के लिए आखरी पहर का इस्तमाल किया माशालला बहुत खूब मेरे बच्चे अब आखरी सवाल पैगंबर के बेटे का नाम क्या था? उसका नाम सुलिमान था ला जवाब आज के लिए बस इतना ही मैं आपको कल पैगंबर सुलिमान की कहानी सुनाओंगा शब्बख है रामिर शब्बख है रबू